Basohli में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जो स्थानीय स्तर पर युवा हैं वो आगे आए हैं और Basohli के वार्ड संख्या आठ Plahi में स्थानीय युवाओं द्वारा अपनी भूमि पर एक प्रोजेक्ट बनाया गया है जिसमें कुछ टेंट्स लगाए गए हैं, कॉटेज लगाई गई है। यहाँ पर टूरिस्ट को सुविधा दी जाएगी। आने वाले समय में और भी ये ज़्यादा विकसित होगा। फिलहाल यहाँ पे सुविधाएं क्या-क्या हैं, यहाँ के जो ऑनर हैं अंकुश जी, उनसे बात करेंगे कि क्या-क्या सुविधाएं हैं, कितनी सुविधाएं पर्यटकों को मिलेंगी और क्या चार्जेस हैं, उन सब के बारे में हम अंकुश जी से बात करेंगे। तो आइए उनसे बात करते हैं। जी अंकुश जी, सबसे अच्छा इनिशिएटिव आपने Basohli में लिया है Tourism को बढ़ावा देने के लिए, क्या-क्या सुविधाएं होंगी पर्यटकों के लिए यहाँ?
बिल्कुल आशीष जी, सबसे पहले आपका हमारे स्थल पे बहुत बहुत स्वागत है और सभी समस्त Basohli वासियों को बैसाखी की हमारी टीम की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। हाँ, हमारी तरफ से आशीष जी यहाँ पे काफ़ी देर से प्रयास किया जा रहा था कि हम अपने इस एरिया को डेवलप करें और काफ़ी कोशिश करने के बाद हमने एक ये अपना सेटअप तैयार किया है और ये है हमारा मतलब इसमें हम कॉटेजेस और खाने पीने का इंतज़ाम पूरा रखा रखे रखा जाएगा। इसमें कॉटेजेस में से ये हमारा जो एड्रेस है ये है नियर बोटिंग पॉइंट टूवर्ड्स पचास सौ मीटर, ठीक है। और इसके लिए खाने के लिए हमने स्पेशल कलाड़ी जो हमारी काफ़ी फेमस है, लोकल देसी कलाड़ी, जो हम लोकल फूड को हम यस यस हाँ एज अ डोगरी डिश हम उसको प्रमोट कर रहे हैं।
एज ए डोगरी डिश आप इसमें जी।
तो कलाड़ी के साथ आगे जो हमारा टूरिस्ट या कोई हमारा लोकल आने जाने वाले के लिए और भी आइटम्स का इंतज़ाम किया गया है, जैसे वेज में आ गई, नॉन वेज में आइटम्स आ गई। रहने के लिए यहाँ पे जो हमारा कैंपिंग पॉइंट है, इसको ब्रीफ में जो बताएंगे वो मेरे पार्टनर हैं कार्तिक जी, ये ज़्यादा इसके बारे में आपको बता पाएंगे।
Basohli में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जो स्थानीय स्तर पर युवा हैं वो आगे आए हैं और Basohli के वार्ड संख्या आठ Plahi में स्थानीय युवाओं द्वारा अपनी भूमि पर एक प्रोजेक्ट बनाया गया है जिसमें कुछ टेंट्स लगाए गए हैं, कॉटेज लगाई गई है। यहाँ पर टूरिस्ट को सुविधा दी जाएगी। आने वाले समय में और भी ये ज़्यादा विकसित होगा। फिलहाल यहाँ पे सुविधाएं क्या-क्या हैं, यहाँ के जो ऑनर हैं अंकुश जी, उनसे बात करेंगे कि क्या-क्या सुविधाएं हैं, कितनी सुविधाएं पर्यटकों को मिलेंगी और क्या चार्जेस हैं, उन सब के बारे में हम अंकुश जी से बात करेंगे। तो आइए उनसे बात करते हैं। जी अंकुश जी, सबसे अच्छा इनिशिएटिव आपने Basohli में लिया है Tourism को बढ़ावा देने के लिए, क्या-क्या सुविधाएं होंगी पर्यटकों के लिए यहाँ?
बिल्कुल आशीष जी, सबसे पहले आपका हमारे स्थल पे बहुत बहुत स्वागत है और सभी समस्त Basohli वासियों को बैसाखी की हमारी टीम की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। हाँ, हमारी तरफ से आशीष जी यहाँ पे काफ़ी देर से प्रयास किया जा रहा था कि हम अपने इस एरिया को डेवलप करें और काफ़ी कोशिश करने के बाद हमने एक ये अपना सेटअप तैयार किया है और ये है हमारा मतलब इसमें हम कॉटेजेस और खाने पीने का इंतज़ाम पूरा रखा रखे रखा जाएगा। इसमें कॉटेजेस में से ये हमारा जो एड्रेस है ये है नियर बोटिंग पॉइंट टूवर्ड्स पचास सौ मीटर, ठीक है। और इसके लिए खाने के लिए हमने स्पेशल कलाड़ी जो हमारी काफ़ी फेमस है, लोकल देसी कलाड़ी, जो हम लोकल फूड को हम यस यस हाँ एज अ डोगरी डिश हम उसको प्रमोट कर रहे हैं।
एज ए डोगरी डिश आप इसमें जी।
तो कलाड़ी के साथ आगे जो हमारा टूरिस्ट या कोई हमारा लोकल आने जाने वाले के लिए और भी आइटम्स का इंतज़ाम किया गया है, जैसे वेज में आ गई, नॉन वेज में आइटम्स आ गई। रहने के लिए यहाँ पे जो हमारा कैंपिंग पॉइंट है, इसको ब्रीफ में जो बताएंगे वो मेरे पार्टनर हैं कार्तिक जी, ये ज़्यादा इसके बारे में आपको बता पाएंगे।
तो हमारे यहाँ दो तरह के कॉटेजेस हैं, जिनमें आपका एक वीआईपी प्रीमियम कॉटेजेस आ गया और दूसरा हमारे नॉर्मल कॉटेजेस है। तो जो वीआईपी कॉटेजेस है उसमें बेड्स और अटैच वॉशरूम की फैसिलिटी है और उसका रेंट है अभी फ़िलहाल हमने नया नया है तो उसका हमने फिफ्टीन हंड्रेड ही रखा है और जो नॉर्मल कॉटेज है उसका रेंट हमने रखा है पर नाइट एट हंड्रेड। तो इसके अलावा हम अलग अलग डिस्काउंट भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि आपका ये जो नॉर्मल जो ब्रेकफास्ट है इसमें तो अभी फ़िलहाल हम ब्रेकफास्ट कॉम्प्लीमेंट्री प्रोवाइड कर रहे हैं और इसके अलावा भी अभी देखते हैं अभी ये एडवेंचर या इसके साथ कुछ अलग को करिकुलर एक्टिविटीज़ क्या करेंगे तो उसके साथ हम इसका अलग पैकेजेस बनाएंगे। तो अभी आगे भी बहुत कुछ है, अभी देखते जाइए आप क्या क्या होता है।
कार्तिक, और क्या क्या सुविधाएं यहाँ पे रहेंगी?
तो जैसा कि आप जानते हैं हमारा नाइट स्टे तो है ही है, तो इसके साथ हमने ये एडवेंचर स्पोर्ट्स वगैरह के लिए भी है हमारी सोच, और इसके साथ यहाँ पे प्री वेडिंग के लिए एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है ये, और साथ में बच्चों के लिए या और यूथ वगैरह या एडल्ट जिनके लिए भी एक यहाँ पे यही चाहते हैं कि साथ में कुछ हो जाए जिसमें आपका एक जैसे नाइट पार्टीज़ हो गई या कोई डीजे नाइट्स हो गई, आप अपना खुद आइए जैसे आप इंजॉय करना चाहते हैं। तो मतलब आप एक बार आके देखिए, रात भर स्टे करके देखिए, रात को जो यहाँ पे मौसम रहता है शाम को, तो मतलब इस मौसम में कुछ ऐसी ऐसा जादू है कि आप कभी <laughs> बोल नहीं पाए। तो जैसे कि इस मौसम में ही ऐसा जादू है कि इस कुदरत में ऐसा मिठास है, ऐसी खुशबू है, साथ में आपके अटल सेतु, रंजीत सागर डैम, इतना क्लीन पानी है और ऐसी हवा चलती है कि यहाँ पे लोग देख के इसमें मिल जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं। और साथ में हमारा एक ये प्रकृति और क्लोज टू नेचर जैसा कंसेप्ट है। तो आप देखिए, आप यहाँ पे हमारा जितना भी हम मिनिमम आर्टिफिशियल चीज़ें हमने लेके ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल चीज़ों पे फोकस किया है, तो एक वो उसकी भी एक अपनी एक अलग पहचान है, एक अलग उसका एक एंजॉयमेंट है। तो देखिए आप आइए और हमारे साथ मिलके देखिए कैसा रहता है।
जी अंकुश जी बताएं, आपने यहाँ पे जो Tourism को बढ़ावा देने के लिए काम शुरू किया है, किस तरह का प्रयास है ये?
सबसे पहले आशीष जी, आपका हमारे इस टूरिस्ट स्थल पे वेलकम है, स्वागत है। और Basohli सभी Basohli वासियों को वैसाखी की हार्दिक शुभकामनाएं हमारी तरफ से। आज इस शुभ अवसर पर हमने अपना कैंपिंग पॉइंट और रेस्टोरेंट का जो है वो आगाज़ किया है। तो इसमें आपने देखा आशीष जी, हमने कॉटेजेस का, का सेटअप तैयार किया है और रहने के लिए रहने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त हमने इंतज़ाम किया है यहाँ पे टूरिस्ट के लिए, क्योंकि यहाँ पे जितना हमारा टूरिस्ट आता है उनका बस यही रहता है कि रहने के लिए यहाँ पे कोई अच्छा सा सेटअप या अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं है। और उसी को देखते हुए हमने काफ़ी देर से प्रयास किया था कि हम इस सेटअप को डेवलप करें और आज चलो माता रानी के आशीर्वाद से और इस बैसाखी के शुभ अवसर पर हमने ये सेटअप तैयार किया है। और इस सेटअप के साथ साथ आशीष जी हमने रेस्टोरेंट भी रखा है, खाने पीने का भी हमने पूरा ध्यान रखा हुआ है। खाने पीने के लिए हमने यहाँ पे लोकल जो हमारी डिश है वो रहेगी कलाड़ी, और जो देसी हमारे यहाँ से तैयार की जाती है। तो मैं अपने लोकल्स भी और जितने मेरे हमें सुन रहे हैं मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक बार आएँ और हमारी कलाड़ी का टेस्ट अवश्य करें। और इसके साथ कलाड़ी के साथ साथ और भी जो आइटम्स रहेंगी, वेज में भी रहेंगी, नॉन वेज में भी रहेंगी, जैसे हमारी Basohli की फ़िश है, लोकल फिश है, वो भी यहाँ पे अवेलेबल रहेगी। तो यहाँ पे आप देख फिलहाल ये सेटअप आप देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू है यहाँ पे। यहाँ पे हमारा जो अटल सेतु ब्रिज है इसका भी व्यू सामने आ रहा है और यह झील का व्यू देखिए आप, और ये eco friendly eco resort type हमने इसको ऐसे डेवलप किया है। और सबसे बड़ा इनिशिएटिव हमारा ये है कि इस इस प्रोजेक्ट की वजह से हम जो है, जो हमारे यहाँ पे अनएम्प्लॉयड यूथ हैं उनको हम एज ए एम्प्लॉयमेंट की ओर से भी यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। तो अगली जो हमारे कैंपिंग पॉइंट की डिटेल है वो मेरा पार्टनर, मेरा सहयोगी कार्तिक आपको बताएगा।
कार्तिक, और क्या क्या सुविधाएं यहाँ पे रहेंगी?
तो जैसा कि आप जानते हैं हमारा नाइट स्टे तो है ही है, तो इसके साथ हमने ये एडवेंचर स्पोर्ट्स वगैरह के लिए भी है हमारी सोच, और इसके साथ यहाँ पे प्री वेडिंग के लिए एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है ये, और साथ में बच्चों के लिए या और यूथ वगैरह या एडल्ट जिनके लिए भी एक यहाँ पे यही चाहते हैं कि साथ में कुछ हो जाए जिसमें आपका एक जैसे नाइट पार्टीज़ हो गई या कोई डीजे नाइट्स हो गए, आप अपना खुद आइए जैसे आप इंजॉय करना चाहते हैं। तो मतलब आप एक बार आके देखिए, रात भर स्टे करके देखिए, रात को जो यहाँ पे मौसम रहता है शाम को, तो मतलब इस मौसम में कुछ ऐसी ऐसा जादू है कि आप कभी <laughs> भूल नहीं पाएंगे। तो जैसे कि इस मौसम में ही ऐसा जादू है कि इस कुदरत में ऐसा मिठास है, ऐसी खुशबू है, साथ में आपके अटल सेतु, रंजीत सागर डैम, इतना क्लीन पानी है और ऐसी हवा चलती है कि यहाँ पे लोग देख के इसमें मिल जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं। और साथ में हमारा एक ये प्रकृति और क्लोज टू नेचर जैसा कंसेप्ट है। तो आप देखिए, आप यहाँ पे हमारा जितना भी हम मिनिमम आर्टिफिशियल चीज़ें हमने लेके ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल चीज़ों पे फोकस किया है, तो एक वो उसकी भी एक अपनी एक अलग पहचान है, एक अलग उसका एक एंजॉयमेंट है। तो देखिए, आप आइए और हमारे साथ मिलके देखिए कैसा रहता है।